Hello everyone, daily grow YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग आज देखेंगे ध्यानाकर्षण माॅड्यूल, जिसमें प्रश्नोत्तरी नोट्स है। ये लगभग आठ नौ पेज का नोट्स है, इसको ज़रूर पढ़ें क्योंकि जो ऑनलाइन परीक्षाएं हो रही हैं प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में, तीनों माॅड्यूल से लेकर ध्यानाकर्षण, आधारशिला और शिक्षक शिक्षण संग्रह, इन तीनों माॅड्यूल से मिलाकर के जो प्रश्नोत्तरी आ रही है उसके लिहाज से ये नोट्स बहुत आवश्यक है। ये नोट्स आपको अभी ध्यानाकर्षण माॅड्यूल का मिलेगा। इसके बाद में जो नेक्स्ट नोट्स होगा वो आधारशिला और शिक्षण संग्रह का नोट्स मिलेगा। और ये नोट्स सिंगल यानी कि वन लाइनर होगा, जिससे आप क्वेश्चंस बना सकते हैं, स्वयं क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं, जिस प्रकार के क्वेश्चंस आकलन परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, ऑनलाइन आकलन परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। तो इसलिए इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि यहाँ पर शिक्षक के आकलन के लिए और शिक्षक के आगे शिक्षण के लिए ये सभी नोट्स बहुत ही आवश्यक हैं। तो शुरू करते हैं उस नोट्स को। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो ध्यानाकर्षण संबंधित एक नोट्स छोटा सा जो बनाया है, उस नोट्स को यहाँ पर आपके सामने प्रेषित कर रहे हैं। और इसकी पीडीएफ यदि आप चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या फिर मैं यहीं से आपको बता दूं, टेलीग्राम पर जाने के बाद में वहाँ सर्च बार में at the rate daily D A I L Y और ग्रो जी आर ओ इतना सर्च करेंगे और आप ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहाँ से आपको सभी इंपॉर्टेंट पी डी एफ्स और वीडियो के लिंक्स मिलते रहेंगे। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले माॅड्यूल को ये चार भागों में बांटा गया, उनको समझ लेते हैं। चार कौन-कौन से माॅड्यूल के भाग हैं। नंबर एक, ध्यानाकर्षण, अधिगम आधारित शिक्षण, इसमें आवश्यकता, उद्देश्य और बच्चों से अपेक्षित संप्राप्ति न होने के कारण। उसके बाद में दूसरा जो इसमें भाग है वो है लर्निंग आउटकम एवं आकलन। इसमें लर्निंग आउटकम की अवधारणा है, अधिगम स्तर में अंतर यानी कि लर्निंग गैप्स की बात की गई है, और सीखने के स्तर का आकलन, बच्चों का चिन्हांकन, आधारभूत शिविर और ध्यानाकर्षण शिविर, इसके बारे में इस पार्ट में दूसरे भाग में चर्चा की गई है। अब देखते हैं नेक्स्ट तीसरे भाग, उसमें क्या है। तो ये है भाग तीन, और भाग तीन में कक्षा शिक्षण हेतु रणनीतियाँ एवं तकनीक की बात की गई है। तो इसमें क्या है, परिप्रेक्ष्य, उसके बाद में शिक्षण कार्य की पूर्व तैयारी, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, क्या करें क्या ना करें, और उसके बाद में कक्षा शिक्षण की प्रभावी तकनीकियाँ, शिक्षण तकनीकियों पर आधारित शिक्षण योजनाएं, और उसके बाद में चार नंबर इसमें जो रखा गया है भाग चार में परिशिष्ट वन आरंभिक परीक्षण के प्रपत्र, परिशिष्ट टू अधिगम परिणाम आधारित प्रगति, और परिशिष्ट थ्री प्रभावी शिक्षण तकनीक तालिका, उसके बाद में परिशिष्ट चार अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न, परिशिष्ट पाँच ध्यानाकर्षण शिविर हेतु समय सारणी, ये परिशिष्ट पाँच में रखी गई है जो भाग चार के अंतर्गत आता है।
आप देखते हैं नेक्स्ट क्या है इसमें। अब यहाँ पर भाग एक की जो चर्चा की गई है, हम शिक्षकों का दृढ़ विश्वास है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। तो ये यदि हम शिक्षक ठान लें कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है तो ये निश्चित है और शिक्षक में वो क्षमता है कि वो बच्चे को सिखा सकता है। लेकिन नहीं, प्रेस के साथ नहीं, दबाव के साथ नहीं, उसकी अकॉर्डिंग चलने के बाद में बच्चा कैसे सीख सकता है उसकी रणनीतियाँ बनाकर बच्चे को सिखाया जा सकता है। कोठारी आयोग में भी कहा गया है कि भारत के भाग्य का निर्माण हमारी कक्षाओं में होता है, उन जिसका उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ छियासठ के दौरान इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 आरटीई एक्ट 2009 के अंतर्गत बिना किसी भेदभाव के राज्य के 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को गुणवत्ता युक्त शिक्षा का लक्ष्य प्रदान करने के सतत प्रयास किए जा रहे हैं। हमें यह ध्यान रखना होगा कि प्रत्येक बच्चा प्रत्येक विशेष है और सबके सीखने की अपनी प्रगति होती है। यह माॅड्यूल कक्षा तीन से आठ तक की कक्षाओं में पढ़ाए जाने वाले सभी विषयों जैसे हिंदी, गणित, विज्ञान, अंग्रेजी आदि अधिगम परिणामों की संप्राप्ति दर को अपेक्षा अनुरूप लाने में शिक्षकों के लिए मददगार होगा। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो ध्यानाकर्षण माॅड्यूल है वो किन कक्षाओं के लिए है, तो यहाँ से क्वेश्चन को आंसर आप दे सकते हैं कक्षा तीन से लेकर आठ तक के बच्चों के लिए। उसके बाद में देखते हैं इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। किसी भी कक्षा में कुछ बच्चे अपनी कक्षा एवं आयु के अनुसार अधिगम संप्राप्ति स्तर अर्थात परीक्षाओं में तुलनात्मक रूप से कम अंक प्राप्त कर पाते हैं और उनका परीक्षा परिणाम भी सामान्य बच्चों की तुलना में संतोषजनक नहीं होता है। वर्तमान शिक्षा व्यवस्था में ध्यानाकर्षक तकनीकियों को अपनाकर शत प्रतिशत गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए इसकी आवश्यकता पड़ी। अब देखते हैं नेक्स्ट और अब देखते हैं ध्यानाकर्षण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो उन बच्चों की मदद करना जिन्हें कक्षा शिक्षण के दौरान अपनी कक्षा में स्तर के अनुरूप अवधारणाओं एवं कौशलों को सीखने में कठिनाई या परेशानी होती है, जिसके परिणाम स्वरूप भी परीक्षाओं में तुलनात्मक रूप से अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। शिक्षक अपने कक्षा शिक्षण में बच्चों की शैक्षिक संप्राप्ति स्तर में कमी को दूर करने तथा उन्हें कक्षा अनुरूप लाने के लिए निम्न बिंदुओं को ध्यान में रखकर शिक्षण योजना बना सकते हैं। पाठ्यपुस्तक एवं पाठ्यपुस्तकों, पाठ्यक्रम एवं पाठ्यपुस्तकों पर आधारित प्रत्येक कक्षा के सभी विषयों से संबंधित लर्निंग आउटकम को लक्ष्य बनाकर शिक्षण कार्य करें। पठन पाठन के समय कक्षा के सभी विद्यार्थियों का सतत अवलोकन करते हुए अपने से उनकी कठिनाइयों का आकलन करना आवश्यक होगा। कक्षा शिक्षण के दौरान दौरान बच्चों को ध्यानपूर्वक रखें।
ध्यानपूर्वक सुने और उनकी भावना विकसित, भावनात्मक विकास के लिए उनके अच्छे कार्यों की सराहना आवश्यक होगी। ध्यानाकर्षण की शुरुआत सत्र के प्रारंभ में ही बच्चों की कठिनाई स्तर के अनुसार योजना बनाकर व आवश्यक तैयारी करके करनी होगी। अब एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि ध्यानाकर्षण सत्र की शुरुआत कब होगी, तो ध्यानाकर्षण कक्षाएं कब चलेंगी, तो ये कब चलेंगी, जब सत्र की शुरुआत होगी, प्रारंभ में ही ये कक्षाएं चलेंगी। कितने दिनों तक चलेंगी, तो ये कक्षाएं पचास दिनों तक ध्यानाकर्षण ध्यानाकर्षण शिविर के रूप में आयोजित की जाएंगी। अब देखते हैं इसमें आखिर माँ जो बच्चे हैं वो सीख क्यों नहीं पा रहे हैं, इसके क्या कारण हैं। तो उसके कुछ निकाले गए हुए कारण हैं, जैसे माता पिता की जो शैक्षिक स्थिति है उसके कारण भी समस्या हो सकती है। बच्चों में अपेक्षित संप्राप्ति न होने के ये प्रमुख कारण हैं। कलहपूर्ण पारिवारिक वातावरण ये सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उसके बाद में अध्यापकों का कठोर व्यवहार ये भी भूमिका निभाता है। यदि अध्यापक बच्चों के साथ में व्यवहार कठोर करेंगे, यानी कि उनके अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे, बच्चे यदि शिक्षक से घुल मिल कर नहीं रहते हैं तो भी ये अपेक्षित जो संप्राप्ति है वो प्राप्त नहीं कर पाते हैं बच्चे। ज्ञानेंद्रियों में आंशिक विकार, अब ये तो विकलांगता के अंतर्गत आता है, यानी कि दिव्यांगजन जो होते हैं उनके लिए ये पॉइंट्स बनता है। तो इस प्रकार से ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं सभी, इनको आप ज़रूर ध्यान रखें। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। इन योजनाओं के तहत आप अपने बच्चे को पढ़ा सकते हैं, समझा सकते हैं। और उसके बाद में क्या करना होगा, शिक्षण योजना बनाकर शिक्षण अधिगम सामग्री की उपलब्धता, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया और बैठक व्यवस्था, इन सभी पर आपकी कक्षा डिपेंड करेगी। अब नेक्स्ट पेज की ओर चलते जो आधारभूत शिविर है, ध्यानाकर्षण शिविर है, उसको किस प्रकार से आयोजित करना है वो देखते हैं। सत्र के आरंभ में ही निम्नांकित बच्चों के साथ चिन्हांकित बच्चों, मतलब जो चिन्हीकरण करेंगे एक छोटी सी परीक्षा करवाने के बाद में उनके मूलभूत लर्निंग आउटकम पर पचास दिन कार्य दिवस होंगे, लगभग दो माह, जिसमें आधारभूत जो शिविर है, ध्यानाकर्षण शिविर है, उसका आयोजन करना। इसे ध्यानाकर्षण शिविर कह सकते हैं। इसे कार्यशाला के रूप में भी किया जा सकता है। इसमें इससे बच्चों के अधिगम स्तर में अंतर को कम करने में काफ़ी मदद मिलेगी। सत्र के प्रारंभ में बच्चों के साथ कार्य पचास दिनों में चिन्हित लर्निंग आउटकम पर कार्य किया जाए। ध्यानाकर्षण शिविर में शिक्षक को निम्नलिखित बातों पर ध्यान में रखकर कार्य किया जाए। तो नंबर एक, समय सारणी, जिसको हम दिखा चुके हैं अभी आपको, समय सारणी जो दी गई उसके अनुसार प्रत्येक विषय पर प्रतिदिन कम से कम एक घंटा कार्य होगा। अधिकतम अधिगम स्तर के आधार पर कक्षा के बच्चों को आवश्यकता अनुसार समूहों में बांटा जाएगा, जिनको तीन समूहों में बांटना है, ए, बी और सी समूह।
तीन समूहों में। तो ये ये भी ध्यान रखने की आवश्यकता है कि ये क्वेश्चन बन सकता है कि कि, कितने समूहों में बांटा जा सकता है, तो तीन समूहों में। उसके बाद में समस्त चिन्हित आउटकम को पचास दिनों में विभाजित कर एक सूची बना ले, जिसमें यह तय करना होगा किस दिन किस लर्निंग आउटकम पर चर्चा करनी है। प्रत्येक दिन की अपनी एक व्यवहारिक शिक्षण योजना बनाकर उसे संबंधित अधिगम सामग्री की उपलब्धता पूर्व में ही सुनिश्चित करें और ध्यान रखें कि यह सामान्य शिक्षण नहीं है, इसमें शैक्षिक नवाचार गतिविधियों का अधिकाधिक प्रयोग करें ताकि बच्चे रुचि के साथ कक्षा शिक्षण में प्रतिभाग कर सकें। इस बात पर का अवश्य ध्यान रखें कि किसी बच्चे में हीन भावना ना आने पाए। अब चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं लर्निंग आउटकम जो अधिगम संबंधी परिणाम है, इससे आशा है उन परिणामी दक्षताओं से जो किसी कक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों को उनके निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुरूप अपेक्षित दक्षताओं के जो प्राप्त है उसको कर सके। लर्निंग आउटकम के निम्न बिंदुओं के आधार पर और स्पष्टता से समझा जा सकता है। लर्निंग आउटकम जो है बच्चों को प्राप्त दक्षता का मूल्यांकन करने और शिक्षकों को आगामी शिक्षण संबंधी दिशा प्रदान करने पर बल देते हैं। परिणाम आधारित लर्निंग आउटकम प्राप्त करने के लिए स्वतंत्र होते हैं कि शिक्षक अपनी सोच, ज्ञान और अनुभव के आधार पर शिक्षण विधियों, नवाचारों, आईसीटी का प्रयोग करें। यह बच्चों को जानने, समझने एवं पुस्तकीय ज्ञान का व्यवहार में उपयोग करने के लिए बच्चों को तर्क, चिंतन और कल्पना शक्ति के विकास पर बल देते हैं। लर्निंग आउटकम के उदाहरण, कक्षा एक हिंदी विषय के कुछ मूलभूत लर्निंग आउटकम। बच्चे परवेशी ध्वनि को पहचान लेते हैं, जैसे वाहन, बोलियां, घंटी। बच्चे प्रथम और अंतिम ध्वनि वाले शब्दों को पहचान ले, पग, मर, जल, थल, बल। इस प्रकार से बच्चे वर्ण और अक्षर की आकृति पहचानते हैं, बनाते हैं। बच्चे वर्णों एवं अमात्रिक शब्दों को पहचानते हैं एवं उनको सही बनावट में लिखते हैं। सीखने के प्रतिफल को लर्निंग आउटकम कहते हैं। यह स्पष्ट रूप से बताता है कि बच्चे ने कौन-कौन सी दक्षताएं हासिल कर ली हैं। अब हम देखते हैं अधिगम स्तर में लर्निंग गैप क्या है। अब लर्निंग गैप क्या है, इसको अगर सामान्य भाषा में, वैसे तो ये नोट्स में लिखा हुआ है, लर्निंग आउटकम बच्चों की वास्तविक सीख के बारे में स्पष्ट सूचना देता है। किसी भी शिक्षक के लिए यह जानना बहुत आवश्यक है कि उसकी कक्षा में बच्चों की जो वास्तविक स्थिति है क्या है। सामान्यतः देखा गया है कि बच्चों का वास्तविक अधिगम स्तर तथा कक्षानुरूप अपेक्षित अधिगम स्तर, यही मुख्य पॉइंट है कि किसी भी छात्र का वास्तविक अधिगम स्तर और कक्षा के अनुरूप अपेक्षित अधिगम स्तर, इसके बीच के जो अंतर होता है, वो गैप होता है, उसे लर्निंग गैप कहते हैं। अधिगम स्तर को कैसे पता करें? ऐसी स्थिति में शैक्षिक सत्र के प्रारंभ में आरंभिक परीक्षण से पूर्व आरंभिक परीक्षण के दौरान, आरंभिक परीक्षा के उपरांत, समूह निर्धारण, शैक्षिक सत्र के दौरान। तो इस प्रकार से ये पॉइंट्स हैं जो उनके आधार पर आप उनका मूल्यांकन कर सकते हैं। अब देखते हैं जो ध्यानाकर्षण शिविर के दौरान जो अठारह तकनीकों का प्रयोग कर, पर अठारह तकनीकें जो दिखाई गई हैं, इन्हीं तकनीकों के द्वारा बच्चों को सिखाना है। तो कितनी तकनीकों का प्रयोग किया गया? अट्ठारह। देखिए, संसाधनों से पहली तकनीक में संसाधनों से पूर्ण कक्षा कक्ष का वातावरण, कक्षा प्रबंधन, बैठक व्यवस्था, रोचक प्रस्तावना, शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग, शैक्षिक गतिविधियों, नवाचार, रोचक खेलों, रोल प्ले आदि, प्रश्न पूछना, सीखने के लिए बातचीत, बच्चों के लिए कार्यपत्रक, सभी को शामिल करना, समूह कार्य, जोड़ी में कार्य, परिवेशी संसाधनों का उपयोग, अभ्यास के अवसर देना, उसके बाद अर्जित ज्ञान की पुनरावृत्ति, सकारात्मक प्रस्तुत प्रतिपुष्टि देना, शैक्षिक भ्रमण, सरल से कठिन की ओर प्रोजेक्ट का। तो इस प्रकार से जो अट्ठारह तकनीक हैं, इनके माध्यम से आपको बच्चों को पढ़ाना है। तो उम्मीद करता हूँ ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। यदि पॉइंट्स समझ में आए तो हमें प्रोत्साहित करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और आगे वीडियो का इंतज़ार करें।